हेलो एवरीवन, आज है फोर्टीन अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Wipro के बारे में। सात सौ छत्तीस रुपए का शेयर बन चुका है, साढ़े नौ परसेंट की तेजी है Wipro में, साढ़े नौ परसेंट की, और ये बहुत बड़ी रैली हम कह सकते हैं क्योंकि जनरली इसने उस प्रथा को तोड़ा है जो चली आ रही थी पिछले कुछ क्वार्टर्स से कि जिस दिन कंपनी के रिजल्ट्स आते हैं भले ही क्यों ना अच्छे आए हो, अगले दिन गिरावट देखने को मिलती है। जैसे कि टीसीएस में हमें देखने को मिला जब हाल फिलहाल में इनके भी क्यू टू के रिजल्ट्स आए थे, अच्छे नतीजे के बावजूद अगले दिन साढ़े पाँच परसेंट की गिरावट थी टीसीएस में, लेकिन Wipro ने भैया उस चीज़ को तोड़ा है, साढ़े नौ परसेंट की तेज़ी दिखाई है, सात सौ पैंतीस रुपये पर पहुंच चुका है, ऑल टाइम हाई के ऊपर बैठा हुआ है ये शेयर। और अगर आप मेरी चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो Wipro के ऊपर मेरी पिछले डेढ़ साल से कमेंट्री है और हर बार मैंने एक ही चीज़ बोली है, खरीदो खरीदो खरीदो, हर लेवल पर बाइंग करो, जब भी टूटे ये मत इंतज़ार करो कि सौ रुपये टूटेगा तब मैं खरीदारी करूंगा। तीस पैंतीस रुपए की भी गिरावट आती है, खरीद सकते हो आप इसको। और अब ये उस लेवल पर पहुंच चुका है जहां पर काफ़ी लोग असमंजस में रहेंगे कि भैया अब क्या करें, यहाँ से सात सौ पैंतीस रुपए का शेयर बन चुका है, बहुत हाई बन चुका है, बहुत ऊपर निकल चुका है और काफ़ी लोगों को अब ये कंफ्यूज भी कर रहा होगा। तो वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Wipro सात सौ पैंतीस रुपये का शेयर और पिछले एक महीने में ही अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Wipro के शेयर में नौ परसेंट का ग्रोथ है। अब देखिए छह सौ पचहत्तर पे था, टूट के ये छह सौ पैंतीस पर आया। और जैसे कि मैं मैंने पहले भी कहा था कि मत इंतजार करो कि ये सौ रुपये टूटेगा तब मैं खरीदूंगा, तीस पैंतीस रुपये भी टूट रहा है, खरीद सकते हो आप यहाँ पर। और हमेशा जब भी ये इतना टूटेगा सिर्फ और सिर्फ बाइंग के मौके होंगे, सिर्फ और सिर्फ बाइंग के मौके होंगे यहाँ पर। पिछले एक साल में अगर देखें तो Wipro ने पिछले एक साल में एक सौ दस परसेंट का आपको रिटर्न कमा कर दिया है। तीन सौ चौंतीस रुपए का शेयर भैया बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी है इसने। और देखिए हर बार तेजी के बाद अगेन मैं कह दूं, यहाँ पर डिस्क्लेमर दे दूं भाई साहब, ऐसा नहीं है कि ये दौड़ता ही रहेगा। और ये वो शेयर है जो दौड़ने के बाद थोड़ा बहुत रुकेगा, गिरावट दिखाएगा, फिर दौड़ने के लिए तैयार होगा, फिर रुकेगा, गिरावट दिखाएगा, फिर दौड़ने के लिए तैयार होगा, फिर रुकेगा, गिरावट दिखाएगा, फिर दौड़ने के लिए तैयार होगा। अभी दौड़ रहा है, हो सकता है कि अगले हफ्ते आपको यहाँ पर गिरावट देखने को मिल जाए और सात सौ रुपए के नीचे शेयर मिले तो भैया खरीदने का मौका वहां पर बनेगा। और तो और Wipro में, इन्फोसिस में, टीसीएस में, एचसीएल में, यहाँ पर एक साथ पैसा नहीं डालना है। कंजूसों की तरह बर्ताव करो अभी के लिए, क्योंकि भैया मार्केट इतना ऊपर दौड़ चुका है कि यहाँ पर अब आपको सिर्फ और सिर्फ जो, जो फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनी है उनके ऊपर फोकस करना है और धीरे धीरे उसमें पैसा डालते रहना है। हर गिरावट में यहाँ पर खरीदारी के मौके बनेंगे। और देखिए मार्केट इतना ऊपर उछल चुका है, जो मैं हमेशा से कहता हूँ कि भैया दिवाली तक तो भैया सब कुछ बढ़िया है यहाँ पर, ठीक है, लेकिन उसके बाद आपको तैयार रहना होगा एक गिरावट के लिए। देखिए मार्केट सेंटिमेंट के ऊपर भी काम करेगा। अभी क्या है कि मार्केट में बहुत सारे नए निवेशक आए हैं जिन्होंने अभी तक बेयर मार्केट देखा नहीं है, ठीक है। अभी तक तो सबको यही लग रहा है कि अच्छा ये शेयर अभी यहाँ पे था और एक ही महीने में पचास परसेंट उछल गया, बीस परसेंट उछल गया, तीस परसेंट उछल गया, लोग पैसा डाले जा रहे हैं, डाले जा रहे हैं, डाले जा रहे हैं। लेकिन जिस दिन बेयर मार्केट आएगा, गिरावट देखने को मिलेगी, सबसे पहले वही लोग यहाँ से भागने वाले हैं। तो अगेन मैं कह रहा हूँ ऐसे वक्त में फिर भागना नहीं है, फिर ऐसे वक्त में नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके ढूंढने हैं। और अभी से फंडामेंटली जो अच्छे स्ट्रॉ अच्छे शेयर है, स्ट्रॉन्ग शेयर है, उसको पकड़ के चलो, ठीक है। क्योंकि जब मार्केट दौड़ रहा है तो भैया हर कोई दौड़ लेगा, जो बेकार से बेकार शेयर भी है वो भी दौड़ लेंगे यहाँ पर। हालांकि Wipro बहुत अच्छा शेयर है, अगेन मैं कह दूँ यहाँ पर, लेकिन जो और अगर मैं कुछ कंपनियों की बात करूँ तो वो भी दौड़ जाएंगे, ठीक है। लेकिन जब टूटना शुरू होगा मार्केट तो भैया वहां पर आप फंस जाओगे जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर नहीं होंगे। तो नज़र रखिए ऐसी कंपनियों के ऊपर जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है और ऐसे चढ़ते हुए मार्केट में उनको आपको वॉच करना है। और जब मार्केट टूटने के कगार पर होगा या टूट रहा होगा तो वहां पर फिर आपको पोजीशन बनानी होगी। वहां पर लार्ज कैप शेयर है, तीन लाख पचासी हजार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स भाई साहब चार करोड़ बत्तीस लाख के वॉल्यूम्स अभी हो गए, साढ़े बारह बजे हैं अभी, और चार करोड़ बत्तीस लाख का वॉल्यूम्स अभी से हो गया है। मतलब एंड ऑफ द डे उम्मीद कर सकते हैं कि कम से कम ये सात या आठ करोड़ का वॉल्यूम दिखाएगा। बड़ी क्वांटिटी में खरीदारी बिकवाली हो रही है। कंपनी के कल रिजल्ट्स आए थे और कल भी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाया था, रिजल्ट्स के रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया था। और उन्नीस परसेंट का ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे तो, लेकिन अगर हम पिछले क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो गिरावट है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो कंपनी को इस बार प्रॉफिट हुआ है दो हज़ार नौ सौ इकतीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। जो देखा जाए तो पिछले साल इसी क्वार्टर में दो हज़ार चार सौ पैंसठ करोड़ का प्रॉफिट था, तो उसके कंपैरिजन में उन्नीस परसेंट का ग्रोथ है। लेकिन पिछले क्वार्टर में देखें तो पिछले क्वार्टर में तीन हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ का प्रॉफिट था, तो उसके कंपैरिजन में नौ परसेंट की गिरावट है। तो साल दर साल ग्रोथ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिरावट है, ये आप कह के चल सकते हो। उसी तरीके से अगर हम देखें तो रेवेन्यू की भी अगर हम बात करें तो तीस परसेंट का इजाफा रेवेन्यू में हुआ है। इस बार का जो रेवेन्यू है वो उन्नीस हज़ार छः सौ पैंसठ करोड़ के आसपास का है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में पंद्रह हज़ार एक सौ चौदह करोड़ के आसपास का था।
तो रेवेन्यू में अच्छा उछाल है, इस बारे में कोई शक नहीं है पिछले साल से कंपैरिजन में। और Wipro भैया 10 बिलियन डॉलर का उसका जो मार्क था उसको इन्होंने क्रॉस कर दिया है, तो ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है कंपनी के लिए। इतना ही नहीं, ब्रोकरेज फर्म की कमेंट्री देखेंगे तो भैया पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है। अगर हम बात करेंगे Wipro के बारे में तो यूबीएस काफ़ी बड़ा ब्रोकरेज फर्म है, उन्होंने Wipro में न्यूट्रल रेटिंग दी है और 660 रुपये का टारगेट दिया है। मतलब उनको लगता है कि भैया ये टारगेट जो होते हैं वो सालाना टारगेट होता है कि यहाँ तक ये शेयर जा सकता है। जबकि एक और ब्रोकरेज फर्म है जिन्होंने Wipro में भैया मैक्वायरी ने Wipro को बोला है कि भैया आउट परफॉर्म करेगा ये, और 780 रुपये का टारगेट प्राइस इन्होंने दिया हुआ है। तो बहुत अच्छी बात है, मैक्वायरी ने बड़ा टारगेट दिया है, जबकि यूबीएस ने यहाँ पर कम टारगेट दिया है, इवन 660 का ही टारगेट दिया, जबकि Wipro ट्रेड कर रहा है अभी के वक्त में देखा जाए तो छः सौ, सॉरी, सात सौ चौंतीस पैंतीस पर ये अभी के लिए ट्रेड कर रहा है। Wipro के बारे में अगर हम देखें तो Wipro को लेकर according to money control user 27% लोग खरीदने की बात कर रहे हैं और 68%, सॉरी, 27% लोग बेचने की बात करें और 68% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 5% लोग होल्ड करने की नसीहत आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। सारे टारगेट अचीव हो चुके हैं इसके भी। देखिए, जो भी फंडामेंटली स्ट्रांग कंपनी है उनके जितने भी टारगेट थे वो सारे अचीव हो चुके हैं अभी के लिए। तो और अगर Wipro को लेकर हम देखें तो कंपनी के रेवेन्यू शानदार है, कंपनी के प्रॉफिट्स और भी शानदार और बेहतर नजर आ रहे हैं। और देखिए, कोरोना काल में भी इनके रेवेन्यू इंक्रीज ही हुए हैं, गिरे नहीं हैं। और ये सिचुएशन देखा जाए तो सभी बड़ी दिग्गज आईटी कंपनियों की है। कोरोना का भैया सबसे ज़्यादा फायदा अगर किसी कंपनियों को हुआ है तो वो आईटी कंपनी, मतलब उनको, मतलब उन लोगों ने अडॉप्ट किया है, ठीक है, वर्क फ्रॉम होम कल्चर को उन्होंने अच्छे से अडॉप्ट किया है। लेकिन अभी के लिए Wipro की ऑफिसेस खुल चुकी है, सभी एम्प्लॉयज़ काम पे जा रहे हैं। Wipro को लेकर देखें तो अभी भी खरीदारी के मौके हैं क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है। पी रेशियो 34 का है जबकि सेक्टर पी 38 39 का है। 34% एनालिस्ट खरीदने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं। अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर नहीं है क्योंकि देखो सालाना सिर्फ एक रुपए का ये डिविडेंड पे करता है, लेकिन Wipro मालामाल बनाता है डिविडेंड से नहीं, बोनस से और स्प्लिट से। 2019, 17, 10, 5, 4 इन्होंने बोनस दिया। इससे पहले भी काफ़ी बार, बार बोनस दिया, स्प्लिट भी कई बार हो चुका है ये शेयर, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। कंपनी कई बार स्प्लिट हुई है, कई बार बोनस दिया है, लोगों का एक शेयर 1000, 2000, 3000 तक बन चुका है यहाँ पर। और कई बार सुनते आए कि भैया Wipro में 10,000 डाल दिए होते तो आज एक हज़ार छः मतलब सोलह सौ करोड़ रुपए बन चुके होते, 1700 करोड़ रुपए बन चुके होते, कई बार सुनते आए हम। और कंपनी में अभी भी पोटेंशियल है पैसा बनाकर देने का, लेकिन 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 मेरे हिसाब से बहुत बड़ी तेज़ी आज के दिन में आई है।
शायद एक दो दिन में प्रॉफिट बुकिंग, मतलब अब तो मार्केट सिर्फ मंडे को ही खुलेगा, कल छुट्टी है दशहरा की, तो मंडे को जब खुलेगा तो मुझे लगता है कि शायद आपको एक प्रॉफिट बुकिंग उस वक्त देखने को मिल सकती है। तो अभी मेरी इस लेवल पर खरीदारी करने की सलाह नहीं है, लेकिन एक चीज़ ये भी जोड़ना चाहूँगा, इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपके पास शेयर है तो आप बेच के निकल जाए, बने रहिए। यहाँ पर ये बेचने वाले शेयर नहीं है, यहाँ पर बने रहना चाहिए और जब भी गिरता है खरीदारी करके चलना चाहिए। फ्रेश बाइंग के मौके सात सौ रुपये से नीचे अगर शेयर जाएगा तो बनेगा, लेकिन कंजूसों की तरह खर्च करिएगा आप, आप यहाँ पर किसी एक लेवल पर बहुत सारे शेयर्स मत खरीदना, धीरे धीरे ऐड करते चले जाइए। हर तीस चालीस रुपए की गिरावट में खरीदारी के स्कोप को ओपन रखेंगे तो फायदे में रहेंगे। और दो तीन साल का आपको यहाँ पर प्लान लेके चलना चाहिए। शायद इस साल के एंड में नहीं तो अगले साल की शुरुआत में शायद Wipro आपको बोनस भी देता हुआ नजर आ सकता है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Wipro के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.